न्यूजिलेंड के वाइड आइज लैंड पर सोमवार को अचानक ज्वाला मुखी फटने से पाश लोगों की मोथ हो गई और 18 अन्य लोग घायर हो गई इसके अलावा कई लोग वहां फस गई है इस विस्पोर्ट का एक संसनी वीडियो सामने आया है जिसमें ज्वाला मुख पर अलग बग 50 लोग गए हुए थे तभी ज्वाला मुखी में दोपहर के करीब अचानक विस्पोर्ट हो गया उन्होंने कहा कि ज्वाला मुखी फटने से पांच की मोथ हो गई है तथा अन्य का इलाज चल रहा है कहाईलों में कई गंभी रूप से जल गई है इनी लोगो एक के बाद पहली बार वी स्पोर्ट हुआ हाला कि अभी दीप पर फसे हुए लोगों की संख्या के बारे में जानकारी नहीं मिली है लेकिन माना जा रहा है कि इनकी संख्या दहाई में है उपायुक्त जोन टीम्स ने कहा कि अभी हमें लोगों के बारे में स्टीक जानकार जिससे दीप पर लोटने से हमारी सुरक्षा को खत्रा हो सकता है कैन्बरा में अधिकारियों ने बताया कि दीप में फसे लोगों में ऑस्ट्रेलिया के कई नागरिक हो सकते हैं देश की आपात प्रभंदन एजनसी ने ज्वाला मुखी में विस्पोर्ट का मध्यमस्तर का बत इंड़ा बताया के लिए बाल इकन को खिलक कर हमारी चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें हैं रहने वाल